तेरी जलक शर्फी श्रिवली नैना मदक बर्फी तेरी जलक शर्फी श्रिवली रात तो आज कि इस वीडियो में आप लोग सिखेंगे कि अपने मवाइल फोन से अपने फोटो के साथ या पिर किसी के भी फोटो के साथ कुछ इस तरह का trending status वीडियो का ऐसे edit किया जाता हैं कैसे बना जाता हैं तो वीडियो काफी ज़्यादा interesting and knowledgeable होने वाली हैं इसलिए आप लोग इस वीडियो को complete जड़ देखेगा तो चलिए दोस्तों बिना हो और जो material आपके पास नहीं होता है वो मैं आपके पास भेज देता हूं तो चलिए दोस्तों चलते हैं मोबाइल के स्कीन पर आ गया हूं तो सबसे पहले आप लोग को एक application का जोत पर जाएगा जिसका नाम है काइन मास्टर है तो आप लोग को प्ले स्टोर पर मिल जाएगा या फिर नहीं तो लिंक में description box में दे दिया हूं वहां से भी आप लोग download कर सकते हो और download करने के बाद simply open कर लेना है and open करने के बाद यहां पर प्लेस वाला आइकन दिखाए दे देगा create new का उस पर click कर देना है उसके बाद 9 by 16 वाले ratio को select कर लेना है और next पर click कर देना है और दोस्तों यहां पर आप जिन जिन फोटो के साथ status video बनाना चाहते हो उन सारे photos को select कर लिजेगा आप अपना जिन जिन फोटो के साथ status video बनाना चाहते हो उन सारे photos को यहां पर select कर लिजेगा उसके बाद उपर से cut कर देना है शुरुवात में आ जाना है और दोस्तों सबसे पहले वाले photo पर आप लोग को click कर लेना है इसके वीगनेट को यहां पर सबसे पहले on कर देना है उपर चले आना है इस वाले option पर और double lining वाले option पर एक बार tap करके दोनों उंगली से खीच करके यहां पर कुछ इस प्रकार से आप लोग को zoom कर लेना है इसके वीगनेट को on कर देना है उपर चले आना इस वाले option पर और double lining वाले option पर tap करके दोनों उंगली से खीच करके यहां पर भी आप लोग को कुछ इस प्रकार से इसको zoom कर देना है उसके बाद उपर से सही कर देना है इससे अगले photo पर click करना है इसके वीगनेट को on कर देना है इस वाले option पर click करके इस पर tap करके दोनों उंगली से खीच करके यहां पर भी आप लोग को कुछ इस प्रकार से zoom कर लेना है इसके बाद उपर से सही कर देना है इससे अगले वाले photo पर click करना है इसके भी वीगनेट को on कर देना है इस वाले option पर click करके double lining वाले option पर tap करके दोनों उंगली से खीच करके यहां पर भी आप भी आप लोग को अच्छे तरीके से अपने photo को fit कर लेना है उसके बाद उपर से सही कर देना है अगले वाले फोटो पर क्लिक करना है वीगनेट को आउन करके इस वाले उप्शन पर क्लिक करके डवल लाइनिंग वाले उप्शन पर ट्याप करके यहां पर आप लोग को कुछ इस प्रकार से फोटो को फिट कर लेना है उपर से सही कर दे और सारे फोटोज को यहां पर कुछ इस प्रकार से आप लोग को फिट कर लेना है उसके बाद उपर से सही कर देना है सुरुवात में आ जाना है और दोस्तों यहां पर फश्ट में जो यहां पर प्लस वाला आइकन आप लोग को दिखाए दे देगा यहां पर इस प्लस वाला करना नहीं आता है तो इस वीडियो को लास्त तक देखते रहिए वीडियो के लास्त में आप लोग को बता दूँ गा कि किस तरह से आप लोग को SPN blur वाले effect को डाउनलॉड करना है उसके बाद दोस्तो SPN blur वाले effect पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर First वाले को इस वाले को select कर लेना है। उसके बाद ऊपर से सही कर देना है इस से अगले बावले plus वाले एकन पर click करना है। और दोस्तोर यहां पर भी spin blur वाले एफेक्ट को यहां पर सेलेक्ट कर लेना है तो दोस्तों आप फर्स्ट वाले को सेलेक्ट कर सकते हो सेकेंड वाला को सेलेक्ट करना चाते हो यहां पर आप सेकेंड वाले को सेलेक्ट कर सकते हो तो दोस्तों यहां पर मैं सारे पलस पर क्लिक करके SPN Blurr में जा करके 1st या फिर 2nd को select कर देता हूँ सारे photos में जा करके उसके बाद दोस्तो simply आप लोग को यहां से सारे photos में पहले अच्छे तरीके से आपड़ add कर लेना है उसके बाद उपर से सही कर देना है और सही करने के बाद दोस्तो simply आप लोग को यहां से सुरुवात में आ जाना है और सुरुवात में आने के बाद 1st वाले photo पर click कर लेना है और इसके यहां पर duration को थोड़ा सा कम कर देना है तो दोस्तो आप लोग को यहां पर सारे photos के duration को यहां पर थोड़ा थोड़ा सा यहां पर कम कर देना है तो आप लोग को यहां पर सारे फोटोज के डूरेशन को यहां पर थोड़ा सा कम कर देना है सारे फोटोज पर क्लिक करना है और सारे फोटोज के डूरेशन को यहां पर थोड़ा सा और सही करने के बाद simple आप लोग को शुरुआत में आ जाना है layer पर क्लिक करके सब से नीचे वाले option handwriting पर क्लिक कर लेना है और brush पर क्लिक करके second number वाले brush को select कर लेना है color पर क्लिक करके white color को select कर लेना है उपर से सही कर देना है साइज पर क्लिक करके सब से यहाँ पर सब से लास्ट वाला जो साइज है यहाँ पर उससे पहले वाले साइज को यहाँ पर सैलेक्ट कर लेना है उसके बाद आप लोग को यहाँ पर ब्रस को कुछ इस प्रकार से यहां पर दो तीन बार चलाना है उसके बाद उपर से सही कर देना है हैंड राइटिंग पर क्लिक करके सिंपल इसको यहां पर कुछ इस प्रकार से दोनों उंगली से खींच करके यहां पर जूम करना है कुछ इस प्रकार से और इसको यहाँ पर यहाँ पर रख देना है यहाँ पर उसके बाद इसके डूरेशन को आप लोग को यहाँ पर फुल कर देना है जितने दिर तक का यहाँ पर फुरा वीडियो है उतना दिर तक लास्ट तक उसके बाद उपर से साइक कर देना है सुरुवात में आ जाना है ल यहां पर इस वाले लिरिक्स टंप्लेट वीडियो को एड कर लिजेगा या फिर दोस्तों आप किसी दूसरे लिरिक्स टंप्लेट वीडियो को इसे स्टेटस वीडियो में एड करना चाहते हो तो उस लिरिक्स टंप्लेट वीडियो को यहां पर सैलेक्ट कर लिजेगा उसके बाद आप लोग को नीचे चले आना है यहां से ब्लेंडिंग ओल अप्शन पर और यहां पर आप लोग को मल्टी प्ले को सेलेक्ट करना है और इसको यहां पर यहां पर रख देना है यहां पर और दोस्तों इसके साइज को आप लोग को यहां पर थोरा सा बढ़ा देना है इ पूरे अच्छी तरहीं से उसके बाद ऊपर से शॉरुवात में आ जाना है और सुरुवात में आने के बाद दूस्तों यहां पर मैं एक टेंपलेट वीडियो को एड़ कर रहा हूं तो उसका भी लिंक मैं डिसक्रिप्जन बाॉक्स में दे यहां हों वहाँ से आप लोग भी डवी डांलाउड कर लीजएगा और इस वाले टम्पलेट वीडियोको यहां पर एड कर लिजएगा उसके बाद सबसे पहले आप लोग spoilers पर क्लिक करके इस पर trap करके इसको full screen करदेना है उपडर से सय कर देना हैं फिर से एक बार इस टमपलेट वीडियो पर क्लिक करके इसके साउंड पर क्लिक करके इस पर ट्याप करके इसके साउंड को यहां पर म्यूट कर देना है उसके बाद उपर से सही कर देना है फिर से एक वाइस टमपलेट वीडियो पर क्लिक करके आप लोग को नीचे चले आना है यहां से ब्लेंड उसके बाद दोस्तों इस स्टेटस वीडियो को अपने मुवाइल फोन में सेव करने के लिए आप लोग को सेयर वाल एकन पर क्लिक कर देना है एंड क्वाइल्टी में 720 पी या फिर 280 को सेलेक्ट कर लेना है फ्रेम डेट में 30 को सेलेक्ट करके इसको या पर अपने हिसाब से इंक्रीज कर लेना अपने हिसाब से और सेव बाले ओप्सन पर क्लिक कर देना है पर आपका ये वीडियो एकसवट होकरके आपके मौवायल फोन में सेव हो जाएगा उसके बाद आपका मन जहाँ पर होता है वहाँ पर इस वीडियो को सेर कीजे जहाँ परे स्टेटस में मन होता है वहाँ परे स्टेटस में इस वीडियो को लगा लिजे तो दोस्तों आपके आप लोगों को आज का वीडियो पसंदा होगा अगर वीडियो पसंद आते वीडियो को लाइक कर दीजेंड अभी तक हमारे यूटूब चनल को सस्क्राइब नहीं किये हैं तो सस्क्राइब करके वे लेकन को प्रेस करके औल पर सेर्टो करी लीजिएगा तो चलिए दोस्तो फिर मिलते किसी और इंटेस्टिंग वीडियो के साथ किसी और मज़ेदार वीडियो के साथ तब तक के लिए जाहिन बंदे मात्रा